Hello friends, welcome to my channel. I am Shivam और इस वीडियो में पढ़ने हम पढ़ने वाले हैं यूटेराइन tubes के बारे में, जो कि female reproductive system के अंडर में आते हैं। सो, क्या होते हैं यूटेराइन ट्यूब? यूटेराइन ट्यूब को ही fallopian tubes भी बोलते हैं। तो ये जो है ये टॉर्चुअस डक्ट्स होते हैं, ये एक पाइप होता है जो काम आता है, ये पाइप होता है जो काम आता है ऊसाइट, ओवरी से जो ऊसाइट रिलीज़ होता है वो उसको एब्डोमिनल कैविटी से उठा के यूटेरस तक पहुंचाने का इसका काम होता है यूटेराइन ट्यूब का। साथ ही इसमें इसके एम्पुला में फर्टिलाइजेशन भी होता है। तो ऐसे इसके दो काम होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके सिचुएशन की। तो यूटेराइन ट्यूब जो है वो लोकेटेड होते हैं ब्रॉड लिगामेंट ऑफ यूटेरस। ये जितना ब्लू ब्लू कलर का पार्ट दिख रहा है ये ब्रॉड लिगामेंट ऑफ यूटेरस है। इसके अपर फ्री मार्जिन में, अपर फ्री मार्जिन में ये पाए जाते हैं। Uterine tubes are situated in upper free margin of the broad ligament of uterus. Now let's talk about its dimensions. इसके डायमेंशन की बात करते हैं तो ये 10 सेंटीमीटर तक लंबा होता है, 10 सेंटीमीटर इसके डायमेंशन होते हैं। इसका लेटरल एंड जो है वो पेरिटोनियल कैविटी में ओपन होगा, इसका लेटरल एंड पेरिटोनियल कैविटी में ओपन होगा और थ्रू एब्डोमिनल ऑस्टियम। यहाँ पे ये जो है इस आगे हम पढ़ेंगे तो इसमें एक ऑस्टियम होता है। ऑस्टियम यानी एक छोटा सा छेद होता है, वहाँ से ही ऊसाइट जो है वो एंटर करता है, तो उसके द्वारा ये पेरिटोनियल कैविटी में ओपन होता है। ऑस्टियम जो है वो थ्री मिलीमीटर तक उसका डायमीटर हो सकता है। अब बात करते हैं इसके सब डिविजन्स की, जो मेन पार्ट है इसके, तो उसमें आएगा इन्फंडिबुलम, एम्पुला, इस्थमस और यूटेराइन और इसका इंट्राम्यूरल, इंट्रा, इंट्राम्यूरल पार्ट। सबसे पहले देखते हैं इन्फंडिबुलम। तो इन्फंडिबुलम क्या होता है? ये सबसे लैटरल एंड है, ये इन्फंडिबुलम इसका यूटेराइन ट्यूब का सबसे लैटरल एंड है, ये इन्फंडिबुलम हो गया। इसमें काफ़ी फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जिसको हम फिम्ब्रिया कहते हैं। ये इसमें काफ़ी एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होंगे जिसको फिम्ब्रिया कहते हैं और इसी के कारण इसको फिम्ब्रिएटेड एंड भी कहा जाता है। इन्फंडिबुलम को ही फिम्ब्रिएटेड एंड भी कहा जाता है, ठीक है। इन फिम्ब्रिया में से एक, एक कोई भी एक फिम्ब्री होगा जो बाकी फिम्ब्रिया से लंबा होगा और वो ट्यूबल पोल ऑफ ओवरी को अटैच होता है, ओवरी के अपर पोल को ये अटैच होता है। ये जो दिख रहा है ये इसको अटैच होगा।
और उसी को कहते हैं ओवेरियन फिम्ब्रिया। तो बस इसमें इतना याद रखना है कि इन्फंडिबुलम फिम्ब्रिएटेड एंड है, इसी, इसी में ऑस्टियम होता है, ठीक है, इतना भी याद रखना है। नाउ नेक्स्ट पार्ट की हम बात करते हैं, उसमें आता है एम्पुला। तो एम्पुला क्या है? एम्पुला एक इसका मिडल पार्ट कह सकते हैं यूटेराइन ट्यूब का। इन्फंडिबुलम से मीडियल होता है वो, इन्फंडिबुलम से मीडियल होगा, वो थिन वॉल्ड और डायलेटेड होगा, साथ ही टॉर्चुअस भी होगा। इतना समझो ये एम्पुला हो गया, ये थिन वॉल्ड है, डायलेटेड है और टॉर्चुअस होता है। इसी में, इसी एम्पुला में फर्टिलाइजेशन होता है। इसके डायमेंशंस की बात करते हैं तो ये छः से सात सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है एम्पुला। इतना एम्पुला छः से सात सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। इसके डायमेंशंस इतने हो गए। और इसी जग, इसी में फर्टिलाइजेशन होता है। जो एम्पुला होता है वो ओवरी के अपर पोल के ऊपर से होते हुए जाता है। एम्पुला जो है वो ओवरी के अपर पोल के ऊपर से होते हुए जाएगा। नाउ इस्थमस, नेक्स्ट पार्ट आता है इस्थमस। इन्फंडिबुलम हो गया, एम्पुला हो गया, नाउ इस्थमस की बात करते हैं। तो जो इस्थमस होता है वो नैरो होता है और नैरो राउंडेड, वो छोटा होगा, राउंडेड होगा और कॉर्ड लाइक होता, कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है। वो ज़्यादा टॉर्चुअस नहीं होता, वो एकदम मान के चलो सीधा होता है, ठीक है। और ये मीडियल वन थर्ड हम कह सकते हैं कि ये पूरे यूटेराइन ट्यूब का मीडियल वन थर्ड बनाता है इस्थमस। ये दो से तीन सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। हमने देखा जो एम्पुला है वो छः से सात पूरा, देखो सबसे पहले पूरा यूटेराइन ट्यूब दस सेंटीमीटर लंबा होगा। जो एम्पुला होगा, एम्पुला है ये छः से सात सेंटीमीटर तक लंबा होगा और इस्थमस दो से तीन सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। इसका कुछ खास फंक्शन, सेपरेट फंक्शन है नहीं, बस ये ज्वाइन करता है पूरे यूटेराइन ट्यूब को यूटेरस से। नाउ नेक्स्ट पार्ट इसका आता है जो कि है यूटेराइन पार्ट और इंट्राम्यूरल पार्ट और इंटरस्टिशियल पार्ट। अब ये जो है ना, ये क्या होता है कि जैसे ये, ये पूरा यूटेराइन ट्यूब हो गया, तो ये यूटेराइन ट्यूब का जो सबसे एंड वाला पार्ट है, ये इंट्राम्यूरल पार्ट, तो ये यूटेरस की जो वॉल है उसी में उसी को उसी में लाई करता है। जो यूटेराइन ट्यूब का पार्ट जो यूटेरस के वॉल में लाई करता है उसको कहते हैं यूटेराइन पार्ट और इंट्राम्यूरल पार्ट और इंटरस्टिशियल पार्ट। ये ओपन होता है यूटेरस में, उसके सुपेरियर एंगल में, ये यूटेरस का सुपेरियर एंगल है, इसमें ये ओपन होगा through uterine ostium. Uterine ostium, ostium बोले तो एक छेद हो गया, तो उससे ये इसमें ओपन होगा। इसका डायमीटर होता है वन मिलीमीटर का, वन मिलीमीटर तक इसका डायमीटर हो सकता है।
अब बात करते हैं कोर्स एंड इसके कोर्स एंड रिलेशन की। तो जो इस्थमस है, ये इस्थमस है और इसके इसके साथ वाला जो एम्पुला है, इस्थमस और एम्पुला का जो पार्ट है वो पोस्टेरोलैटरली डायरेक्टेड रहता है, पोस्टेरोलैटरली डायरेक्टेड रहता है। अब जो एम्पुला होता है ना, ये एम्पुला ये ओवरी के ऊपर आर्च करता है। The ampulla arches over the ovary and is related to its anterior anterior and posterior borders, its upper pole and its medial surface. तो जो एम्पुला होगा ये ओवरी के ऊपर आर्च करेगा और वो रिलेटेड रहता है ओवरी के एंटीरियर और पोस्टीरियर बॉर्डर्स से, अपर पोल से और उसके मीडियल सरफेस से। The infundibulum projects beyond the free margin of broad ligament. ये जो ब्रॉड लिगामेंट है यूटेरस का, इसके फ्री मार्जिन के भी बाद में, फ्री मार्जिन के बियॉन्ड तक जो इन्फंडिबुलम है वो प्रोजेक्ट होता है, इन्फंडिबुलम वहाँ तक पहुँचता है। यूटेराइन ट्यूब पूरा का पूरा जो है वो ब्रॉड लिगामेंट के अपर फ्री मार्जिन में प्रेजेंट रहता है, ठीक है। Now the part of broad ligament between the attachment of the mesovarium and the uterine tube is known as mesosalpinx. ये मेसोवेरियम जो है, मेसोवेरियम और यूटेराइन ट्यूब, इसके बीच यहाँ उसके अटैचमेंट के बीच में यहाँ पे एक जो स्ट्रक्चर होता है, इतने एरिया को कहते हैं मेसोसैल्पिंक्स, ठीक है। इसी के साथ साथ उसमें होता है एक इपूफोरॉन। ये इपूफोरॉन जो स्ट्रक्चर है, ये इसमें कुछ खास जानने की ज़रूरत नहीं है, ये एक vestigial structure as a vestigial structure होता है। उसमें यूटेराइन और जो मेसोसैल्पिंक्स है, मेसोसैल्पिंक्स में यूटेराइन, ये यूटेराइन आर्टरी हो गई और एक ओवेरियन आर्टरी, इसके टर्मिनेशन यहाँ पे टर्मिनेट होती है। बस इतना याद रखो, इतना याद रखने की ज़रूरत है इसमें। अब बात करते हैं इसके ब्लड सप्लाई के बारे में। अपना कोर्स एंड रिलेशन हो गया, अब ब्लड सप्लाई की बात करते हैं। तो ये जो है ये इतना यूटेराइन ट्यूब है। यूटेराइन ट्यूब का जो मीडियल टू थर्ड्स है, ये मीडियल टू थर्ड जो है इसको सप्लाई करेगी uterine artery. Uterine artery uterine tube के मीडियल टू टू थर्ड को सप्लाई करती है। वही इसका जो लैटरल वन थर्ड पार्ट है, ये इतना लैटरल वन थर्ड पार्ट है, उसको ओवेरियन आर्टरी सप्लाई करती है, उसको ओवेरियन आर्टरी सप्लाई करती है, ठीक है। जो वेन्स है, वेन्स इन्हीं आर्टरीज के पैरेलल में रन करेगी, ठीक है। यूटेराइन आर्टरी के पैरेलल में यूटेराइन वेन्स और ओवेरियन आर्टरी के पैरेलल में ओवेरियन वेन्स रन करती है।
वो ड्रेन करेंगी पैम्पिनिफॉर्म प्लेक्सस ऑफ ओवरी पे और यूटेराइन वेन्स में। ओवरी है, इसके आसपास उसका एक पैम्पिनिफॉर्म प्लेक्सस होता है, उसमें ड्रेन करती है वेन्स और साथ ही यूटेराइन वेन्स में भी वो ड्रेन करती है। ठीक है, अब अब बात करते हैं इसके लिम्फेटिक ड्रेनेज के बारे में। तो इसका लिम्फेटिक ड्रेनेज कैसे होता है? नाउ इसका जो ज़्यादातर लिम्फेटिक्स है वो लैटरल एओर्टिक और प्री एओर्टिक ऐसे दो लिम्फेटिक नोड्स में ड्रेन करेंगे। एक दो यार एक नाम याद रखना है, लैटरल एओर्टिक और प्री एओर्टिक, इसी में वो ड्रेन करती है। वही जो इस्थमस है, इस्थमस के इस एरिया के जो लिम्फेटिक्स है, इसके कुछ, इसका जो कुछ लिम्फेटिक ड्रेनेज है, ड्रेनेज है वो superficial inguinal lymph inguinal nodes में वो ड्रेन करता है। तो इसमें जो यूटेराइन ट्यूब है, इसके जो लिम्फेटिक्स है ये साथ साथ में ओवरी और कुछ यूटेरस के कुछ लिम्फेटिक्स के साथ मिल के, ओवरी के लिम्फेटिक्स और यूटेरस के लिम्फेटिक्स के साथ मिलके लैटरल एओर्टिक और प्री एओर्टिक नोड्स में नोड्स में ड्रेन करेंगे। साथ ही जो इस्थमस है, इस्थमस के कुछ लिम्फेटिक ड्रेनेज है वो सुपरफिशियल इंग्वाइनल नोड्स में जाता है। सुपरफिशियल इंग्वाइनल नोड्स देखने के लिए ये इतने यहाँ पे नीचे सुपरफिशियल इंग्वाइनल नोड्स रहेंगे, ये फोर्निक्स वाले पार्ट के नीचे वजाइना वाले पार्ट में वहाँ पर ये ड्रेन करते हैं। वही एओर्टिक नोड्स जो होते हैं ये इधर ऊपर साइड में होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इसके नर्व सप्लाई की। ठीक है, नर्व सप्लाई की बात करते हैं तो इसमें दोनों तरीके से सप्लाई होगा, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक भी। जो सिंपैथेटिक सप्लाई होगा, सिंपैथेटिक नर्व्स का, उसका फंक्शन होता है ट्यूबल पेरिस्टालसिस को स्टिमुलेट करना और साथ ही वो वैसोमोटर होते हैं। जो सिंपैथेटिक नर्व्स हो गए वो वैसोमोटर हो गए, उनका फंक्शन होगा ट्यूबल पेरिस्टालसिस को स्टिमुलेट करना। लेकिन जो पेरिस्टालसिस जो होता है ना, वो मोस्टली हार्मोनल कंट्रोल्स के अंडर में ही होता है। उसी वहीं पे जो पैरासिम्पैथेटिक नर्व्स होंगे उनका काम होगा पेरिस्टालसिस को इनहिबिट करना और वैसोडाइलेशन प्रोड्यूस करना। सिंपैथेटिक का काम है, सिंपैथेटिक वैसोमोटर्स होते हैं, वैटो, वैसोमोटर्स होंगे, वही पैरासिम्पैथेटिक्स वैसोडाइलेटर्स होंगे। बस इतना याद रखना इसमें। और जो पैरासिम्पैथेटिक हो गए वो पेरिस्टालसिस करवाते हैं। सो, इस वीडियो में हमने कवर किया है uterine tube. Thank you video देखने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.